आई के सैंतीस सतानवे को जो एक बार भूलेगा वो बिल्कुल हर आलू को भूल जाएगा।
दो चार पैकेट की शॉर्ट आवेगी जो जो
एक तो
मतलब शॉर्ट ही आएगी ऊपर नहीं जाएगा है?
से हाँ जो सैंतीस सतानवे है उनमें जो पुराने बीज हैं उनमें शॉर्ट आएगी।
शॉर्ट आएगी ज़्यादातर।
और हो सकता है इसमें भी हमारे में भी शॉर्ट आए। हो सकता है।
शॉर्ट आए पिछली बार। तो एक बार बताओ ये लोग जितना प्रचार हो रहा है कि इस टॉनिक को लगाते आलू बम्पर साइज़ दस दिन में डबल साइज़ हो जाएगा आप इन पे विश्वास करते हो?
एक का सब बकवास है। नहीं हमने हाँ।
इन चीज़ों पे?
कछु मुँह से सक जा रही है कि पिछली साल की अपेक्षा और
हाँ।
प्रोडक्शन कम।
प्रोडक्शन कम निकलेगा।
हाँ अब देखो किसान भाइयों आज ये तुम्हारी बात सही है जबकि आप पिछली साल इतनी भयंकर पैदावार ली है और इस साल आपके टूबर देख भाइयों इस समय मैं हूँ एक गिलास में और यहाँ पे किसान भाइयों से जानकारी करेंगे।
कछु मुँह मतलब जो है हाँ।
यहाँ फ़सल देख के काफ़ी मुझे अच्छा भी लग रहा है। तो सबसे पहले जानूँगा कि यहाँ पे लगभग क्षेत्रफल क्या है और फ़सल कौन कौन सी वेरायटी है यहाँ पे। तो नमस्कार जी भाई साहब।
नमस्कार जी।
तो सबसे पहले तो अपना परिचय दें।
मेरा नाम महावीर सिंह गांव कौन गांव साथनी इगलास अलीगढ़।
अच्छा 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 थोड़ा मतलब तेज़ी बोलना।
हम्म।
और ये बताओ कि ये मतलब जो तुम्हारी जो वैरायटी है या यहाँ पे जो आलू मैं देख रहा हूँ ये कौन सी वैरायटी है ज़्यादातर?
ये CPRI का सैंतीस सतानवे है।
सी पर रहेगा सैंतीस नब्बे तो इस पूरी बेल्ट में सैंतीस नब्बे होता है?
हाँ। पूर्व नब्बे परसेंट सैंतीस सतानवे।
नब्बे परसेंट सैंतीस नब्बे अच्छा तो ये लगभग कितने दिन की फ़सल है यहाँ पे?
ये जो हमारी फ़सल है ये दस एकड़ है एक तारीख आठ तारीख की आठ नवंबर।
आठ नवंबर की नवंबर की।
आठ नवंबर।
अच्छा आठ नवंबर की।
हम्म,
तो लगभग आठ नवंबर की ये फ़सल है। तो एक बात और बताओ यहाँ पे जैसे मैं देख रहा हूँ यहाँ पे कोई ना तो रोग दिख रहा है मुझे इस क्षेत्र में और मैं इधर देखते आया हूँ सड़क पर काफ़ी रोग रोग दिख रहा है मुझे।
हम्म, हम्म,
मतलब पौधा ही खत्म हो गया आलू ही खत्म हो गया ऊपर से बहुत चुर्री सी आ रही है। तो क्या कारण है जो यहाँ पे रोग आया ही नहीं है कि आता ही नहीं है यहाँ?
रोग इस बार नहीं है किसी में जो ना पिछली बार भी नहीं था।
अच्छा पिछली बार था यहाँ पे? अच्छा इस बार भी नहीं है। अच्छा अच्छा। तो यहाँ पे सब बेड की बुआई है कि थोड़ा सिंगल टोटल बेड की?
बेड बेड की बुवाई अस्सी परसेंट बेड की बुवाई।
अच्छा आप कितना आलू लगाते हो?
हमारे पास है पच्चीस एकड़।
पच्चीस एकड़। तो पच्चीस एकड़ आलू करते हो।
हाँ।
तो एक बार बताओ पच्चीस एकड़ में तुम्हारे में सब सैंतीस सतानवे
हाँ सब सैंतीस सतानवे पूरा मछली फार्म को लाया हुआ CPRI का।
अच्छा सी पर आई टोटल। तो काफ़ी अच्छी खेती करते हो इसका मतलब। तो पिछली बार आपकी पैदावार क्या रही थी?
पिछली बार रही हमारी चार सौ पचास पैकेट एकड़ में
450 पैकेट एकड़ की औसतन मतलब जूट के पैकेट में।
औसतन। किसी में 400 किसी में 400 किसी में 500
अच्छा तो ये तो बहुत तगड़ी पैदावार है ये तो कहीं की ना हो सके सैंतीस सतानवे की।
ये हमारे जीवन में पहली बार निकली ये पैदावार।
पहली बार हुई थी आपके जीवन में पिछली साल।
हाँ हाँ बीस बीस पच्चीस साल हो गई हमें आलू करते करते।
अच्छा
पच्चीस साल में पहली बार इतनी पैदावार निकली सैंतीस सतानवे दो हज़ार तेईस में।
सैंतीस सतानवे पिछली साल 2023 में। अब 2024 का आप देखेंगे क्या है।
हाँ अब चौबीस में क्या?
अच्छा और एक बार बताओ 2023 में तुम्हारी इतनी पैदावार निकली वो भी सैंतीस सतानवे की।
सैंतीस सतानवे की।
अच्छा फ़ोन आ रहा है तो फ़ोन उठा लो कोई दिक्कत ना है। ये रोक रहा हूँ मैं। तो एक बार बताओ जैसे सैंतीस सतानवे की वैसे पैदावार नॉर्मल बताते हैं साठ पैंसठ सत्तर तक निकलता है।
हाँ साठ।
लेकिन ये तो तुम्हारी नब्बे सौ तक एक दो किसान ने मुझे बताई है उन पर मैं विश्वास नहीं करता था। अब आप बता रहे हो दूसरे के मेरी पहले निकली थी 2023 में।
हाँ।
तो एक बार बताओ इसलिए ये CPRI का ज़्यादा आतंक मच रहा है
तेईस बीघा आलू था हमारा तेईस बीघा में बाईस सौ बीस पैकेट निकले थे।
तेईस बीघा में सैंतीस सतानवे।
तेईस बीघा में सैंतीस सतानवे।
तो तो बहुत तगड़ी पे। फिर ये बताओ इस वैरायटी का तोड़ कहाँ है? फिर किसी भी हाइब्रिड वैरायटी पे भी नहीं है।
नहीं है।
हाइब्रिड मोहन किया था हमने, मोहन निकला था इसी इसी प्लॉट में मोहन था।
हाँ।
मोहन निकला था पचहत्तर पैकेट का और ये पचानवे का।
पचहत्तर पैकेट का।
पैकेट मोहन से ज़्यादा निकला था ये।
अच्छा चालीस की गोली है टोटल?
है?
टोटल गोल चाल है?
हाँ देखो निकाल के
प्योर गोल प्योर गोल बिल्कुल।
अच्छा है? अच्छा।
हाँ जी।
तो आप एक बात बताओ आप भी अपना परिचय दें पहले।
मैं ओम प्रकाश दिसवार पोस्ट सातनी जिला अलीगढ़ इगलास।
अच्छा अच्छा। और मास्टर जी आपका नाम क्या है?
हरचरण सिंह।
हरचरण सिंह। तो एक बात बताओ जैसे कि ये जो बता रहे हैं आलू इसी तरह का निकला है यहाँ पे?
इसमें से दस एकड़ मेरे भी पास है CPRI का।
अच्छा।
लेके गया था इसी में से ले गया।
हाँ हाँ तो तो आपकी क्या पैदावार रही?
इसी में से बीज ले गया हूँ। मैं अब के किया है।
अच्छा पहली बार किया है?
अच्छा किया है पहली बार।
हाँ हाँ।
तो एक एक बार एक बार और बताओ हमें जैसे कि ये बता रहे इतनी पैदावार है तो लोग जैसे हाईब्रिड वगैरह कर रहे हैं या और भी कर रहे हैं तो ये वैरायटी लगभग बताते हैं लोग बताते हैं बड़े बूढ़े के पैंतीस चालीस साल से चल रही है।
हम्म हम्म हम्म। ऐसा है जो किसान एक बार इसे बोलेगा वो सारे आलू को भूल जाएगा।
हम्म। अच्छा।
हाँ।
मतलब सी पी के सैंतीस को।
CPRI के सैंतीस सतानवे को जो एक बार बोलेगा वो बिल्कुल हर आलू को भूल जाएगा।
हम्म।
अच्छा एक बात और बताओ भाई साहब आगे आओ। जैसे सीपीआई में भी कुछ पहचान है कि जैसे कुछ लोग सीपीआई सीपीआई बोलते हैं और फिर बाद में
क्या पहचान है?
CPRI
किसान किसानों के आलू पीले पड़े जा रहे हैं बाद में तुम्हारा बिल्कुल कोई पीला नहीं दिख रहा है।
इस ऐसा है इसका पौधा जो है अलग बता देता है कि ये CPRI है।
दाने गिनती बहुत ज़्यादा पड़ती है साइज़ बहुत जल्दी डेवलप हो तो।
कितने दिन में भूल जावे इसका साइज़?
सत्तर दिन में डेढ़ सौ दो सौ ग्राम का साइज़।
सत्तर दिन में। और इसमें आपने अभी स्प्रे दिए?
स्प्रे दो दे दी।
अच्छा कोई स्प्रे ना दी।
दो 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 स्प्रे कर दी दो और होंगी।
अच्छा दो स्प्रे दे दी।
दो और होंगे भी?
अच्छा दो स्प्रे किस चीज़ की हो गई?
पहली करी सान एजेक्स्टोबिन और टेबिकोनाजोल हाँ।
अच्छा सर टेबुकोनाजोल। अच्छा अच्छा ठीक है और
और दूसरी स्प्रे करी अब एम पैंतालीस और बाबस्टीन मिला के।
बावस्टीन
सही है।
हाँ बस केवल दो दवा।
दो अब और करोगे।
अब दो कैम बोन की और करेंगे मच्छर की
मेटल
कीटनाशक।
कीटनाशक।
हम्म सही है।
अच्छा फंगिसाइड की?
फंजीसाइड अब नहीं करेंगे।
अच्छा अब नहीं कोई ज़रूरत।
हाँ।
तो एक बार बताओ जैसे आपका आलू सौ या नब्बे का हो गया तो उसमें आपने कोई टॉनिक वगैरह कोई फूलने के लिए कोई चीज़?
टॉनिक कुछ नहीं न कोई न कोई जायम न कोई टॉनिक कुछ नहीं।
अच्छा डीएपी कितनी डलती है आप में?
डीएपी तीस किलो को बिया दस किलो पोटास
तीस किलो बीघा और पोटास? दस किलो बीघा पोटास लाल वाली।
लाल वाली।
अच्छा एक बात और क्या डालते हैं न्यूट्रिशन में नीचे?
और कुछ नहीं डाला हमने।
अच्छा ये खेत तुम्हारे असाड़ा है कैसे है क्या है?
अषाढ़े अषाढ़ा पेठा के पेठा के
असाड़ा पड़े रहते।
ठीक ठाक है।
अच्छा एक बार पेठा करके छोड़ देते हो।
पेठा करके छोड़ दे।
अच्छा लेकिन खेत में भी ताकत है। पेठे वाले खेत में ताकत भी बताते हैं।
हाँ ताकत।
तो एक बार बताओ ये लोग जितना प्रचार हो रहा है कि इस टॉनिक को लगाते आलू बम्पर साइज़ दस दिन में डबल साइज़ हो जाएगा आप इन पर विश्वास करते हो?
एक का सब बकवास है। नहीं हमने हाँ।
इन चीज़ों पे? अब बताओ देखिए सब कुछ किसान भाइयों ने यहाँ पे बताया अभी पहले मैं इनका एक पौधा देख, देखना चाहूँगा उसके बाद और बात करेंगे इनसे।
अच्छा एक बात और है। तो ताऊ जी एक बात बताओ तुम्हारे यहाँ पिछले साल हाइब्रिड आलू ज़्यादा हो या इस साल है?
हाइब्रिड आलू हमारे यहाँ पिछली बार ज़्यादा हो अब के कम है।
अच्छा पिछली बार ज़्यादा हो।
हाँ हाँ अब के बहुत किसानों को सैंतीस।
आपके कम है ना? कौन सी वैरायटी ज़्यादा बड़ी है? सैंतीस सतानवे।
अच्छा तो और क्षेत्रफल का?
क्षेत्रफल में
क्षेत्रफल हमारे यहाँ पे दस परसेंट ज़्यादा है
पिछली साल से
ज़्यादा है पिछले साल की।
पिछले साल से ज़्यादा है दस परसेंट।
दस परसेंट ज़्यादा है।
वो वो क्या क्या कारण की वजह से दस परसेंट बढ़ गया?
दस परसेंट क्यों ज़्यादा है?
अब गाय भैंस ज़्यादा गाय बाज़ार ज़्यादा परेशान गाय का नुकसान हुआ।
गाय का नुकसान, गाय का नुकसान। अच्छा एक बात और बताओ यहाँ पे, जैसे कोई सौदा वौदा होते हैं व्यापारियों के?
ना सौदा कोई ना कोई सौदा नहीं पक्के का भी।
पक्के वो सौदा?
मतलब किसी भी साल ना हुआ आपके यहाँ?
ना मार्च में मार्च में होंगे सौदे?
लेकिन
अच्छा होंगे लेकिन मार्च में
हाँ
अभी अभी तक ना भाई।
होंगे।
हाँ।
मतलब म, म, उसमें फरवरी मार्च में।
हाँ।
फरवरी मार्च।
फरवरी मार्च में होते हैं।
मार्च में। चलो तो एक पौधा दिखा दो।
हाँ।
एक पौधा दिखाओ हमें पहले।
हाँ देखो को, किसी को भी।
चलो।
अच्छा दिखाओ।
वही में दिखाओ वही तो जान कहाँ है।
ना ना कौन से वाले में?
अरे कोई दिक्कत ना हम तो जितने हम तो देख रहे हैं कितने टूर बने आठ
ये साठ दिन का
को, को, ये ये साठ दिन का है एक
ये आठ
हाँ।
मिनट।
साठ दिन का।
और वो वाला खेत कितने दिन का है?
वो है एक तारीख का
वो एक तारीख का मतलब एक अक्टूबर नवंबर।
एक नवंबर।
तो पहले एक इसमें देख लें फिर उसमें देखते हैं।
हाँ हाँ।
ठीक है अब अंतर पता पड़ जाएगी सात दिन में कितना अंतर दिख रहा है आलू में।
हाँ पहले एक एक इसमें हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
देखो एक एक पेड़ थोड़ा सा देख लो।
और आलू का तो किसान भाइयों एक हफ़्ते का भी अंतर बहुत बड़ा होता है खेती में। लोग घुमाते जाते हैं ना कि एक हफ़्ते बाद बुआई करूँगा या अगली बार बुआई करूँगा। एक पौधा एक सिंगल पौधा देख लो। यहाँ में तो भैया मतलब आलू से आलू तो भिड़ रहा है यार यहाँ में। एक पौधा कैसे मालूम पड़ेगी?
बहुत आलू है। आलू आलू है। भाई वाह।
अच्छा एक पौधी देख ली हो।
तो ये दो ये तीन लाइन वाली दो लाइन वाली है?
अब तुम देखो तुम्हें पता होगी कौन सा एक पौधा है।
दो लाइन वाले।
टोटल बेड है यहाँ पे है।
हाँ ये
देखियो दिखाओ कितनी ऊँची है। लगभग पौधा होगा इनका लगभग मेरे हिसाब से तीन फुट पक्का है। तीन फुट पक्का है।
तीन तो हो गया।
तो भैया आज देखेंगे हम, आज पड़ गए हम CPRI के सैंतीस चक्कर में। और टोटल CPRI की बेल्ट बेल्ट है, सैंतीस की बेल्ट है टोटल। ये देखिए, फ़सल देखो आप। फ़सल में कोई भी अभी कोई भी दिक्कत नहीं है एक्स वाई कोई भी।
तो अभी दिक्कत तो है तुम्हारे आलू में।
जड़ गलन।
जड़
देखिए ट्यूबर अभी तो बनने हैं हमें।
टूबर तो बनने भाई। बहुत टूबर बनने
दिखाओ, बीज दिखाओ, बीज कितना देखो सैंतीस का बीज देखो गोल है। देखिए, दिखाओ। ये भैया इनका सी, सीड है और देखो एकदम गोल है। अरे इसमें थोड़ा जाल सा हो गया क्या हल्का सा?
ना ना।
अच्छा। ये देखो सैंतीस का बीज है बीज ही गोल है एकदम। नीचे तक है इसके आलू।
नहीं नीचे तक बबर रहे हैं देखो।
नीचे नीचे की तक है बहुत। ये वाह कितना नीचे है।
अभी तो रखो है अभी तो बहुत कुछ जानकारी निकालनी है आज इन इनसे मुझे। आज ऐसे किसान पकड़ में आए जो अस्सी नब्बे तक की पैदावार ले चुके हैं पहले। पच्चीस साल में पहली बार बता रहे?
हम्म।
पच्चीस साल में इतनी पैदावार पहली बार बता रहे।
इतना ही नीचे बहुत है।
देखियो गहराई देखो। देखो
अभी ट्यूमर बन है इसमें।
हम्म बनना है।
अभी तो ट्यूबर ही बनने ऊपर। यहाँ रखो ऊपर।
ये देखो चाल देखो भैया सैंतीस सतानवे की। ये देखो आलू तो गोल है एकदम बढ़िया,
बिल्कुल गोल हो एकदम।
बहुत बढ़िया।
एकदम गोल आलू है। तो भाई साहब एक पौधा पकड़ियो, आइयो भैया आगे आओ ना भाई साहब, आगे आओ, इनके पास आओ।
हम्म। भाई साहब जड़ गलन तो है जब आलू
जड़ गलन थोड़ी
तो जड़ गलन तो देखो इसमें आई है,
हाँ।
जड़ गलन तो है।
ऊपर चढ़ जाओ, ऊपर चढ़ जाओ, जड़ गलन तो आई है इसमें। तो एक बार मुझे एक जानकारी और दे दो, ये तुम्हारा जो सीड है वो आप कितने बीघा डालते हो?
ये दस पैकेट को भी यहाँ पड़े और ये साढ़े बारह सौ पैकेट पड़े पैकेट पच्चीस एकड़ में
साढ़े बारह सौ पैकेट डाले कितने बीघा में? पच्चीस एकड़ में साढ़े बारह सौ पैकेट डाले आपने बीज, मतलब लगभग दस कट्टा बीघा के लमसम आप बता रहे।
बीज।
तो एक बात तो बताओ हमें, जैसे इस बार हम देख रहे हैं जैसे सात आठ नौ ट्यूबर हैं और कुछ अभी बनने हैं, तो पिछली साल तो दो हज़ार तेईस में जो आपकी पैदावार आई बम्पर, यानी पच्चीस साल में पहली बार बता रहे हैं, उस हिसाब से तो थोड़ा आपको लग रहा है कि इस साल थोड़ा गड़बड़ है ये?
हम्म, हम्म। हाँ अभी उतने तुम्हारा बन रहे हैं अभी ये लेट है।
नहीं देखो ट्यूबर, अब सुनो, इधर उठाओ, ऊपर ऊपर उठाओ, जैसे ये ट्यूबर बनने हैं तो आप इनको कहाँ तक डेवलप कर सकते हो?
चलिए।
जैसे जड़ गलन है या कोई भी दिक्कत है, जहाँ से ज़्यादा किर्री तक रोक पाओगे है, और जैसे नौ ट्यूबर इनको आप कुछ मोटे कुछ गुल्ला, तो इस हिसाब से आपको कुछ ना कुछ गड़बड़ लग रही है इसमें इस साल 2024 में।
हमने तो पहले पौधा उखाड़ के देखे जी इस बार तो।
अच्छा हाँ देखो ये ये काफ़ी किसान मुझसे ये भी बोलते हैं कि हम आलू ना उखाड़ें, बहुत बढ़िया बात है आलू ना उखाड़ें, लेकिन अब जो जल गलन की समस्या आ रही है चार साल से, अच्छे अच्छे आलू उखाड़ने लग गए, जो कभी जीवन में आलू ना उखाड़ते, अपना पौधे ही ना देखते, अब देखने लग गए अच्छे अच्छे।
हाँ ये हाँ।
अब देखो तुम्हारा CPRI को ये बीज बहुत बेहतरीन है, इसके बावजूद भी जड़ गलन टच करी है।
अब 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 जो एक तारीख बारे वहाँ में तो पौधा चेक चेक कर।
हाँ एक एक तारीख
हाँ एक तारीख वाले में
वैसे कछु मुँह से सक जा रही है कि पिछली साल की अपेक्षा और
हाँ
प्रोडक्शन कम।
प्रोडक्शन कम निकलेगा।
हाँ यही यही मेन बात
हाँ अब देखो किसान भाइयों,
कछु
यही है।
आज
मुँह मतलब जो है
बिल्कुल बात सही है तुम्हारी।
हाँ। ये तुम्हारी बात सही है, जबकि आप पिछली साल इतनी भयंकर पैदावार ली है और इस साल आपके ट्यूबर देख रहा हूं मैं।
हाँ। हाँ।
ये भी लेके गए जाम ते बीज।
अच्छा
हाँ।
हाँ।
इसी में से लेके तुम्हारे सामने खुदाई हुई
हाँ। हाँ।
हाँ खुदाई सर।
तो कितना कैसा आलू था?
अरे इतना बेहतरीन। अब तुम मेरे आलू देख के आओ, मेरा मतलब जो है बीस तारीख को लगे हुए हो।
अच्छा बीस अक्टूबर को, चलो बताओ, देखेंगे अभी देखेंगे।
हाँ।
और ये बताओ इसके हिसाब से आप अभी अनुमान क्या लगा रहे हो पैदावार का?
इससे अभी साठ दिन का आलू है इससे कोई अनुमान और दूसरा पौधा एक और चेक करके।
ना फिर भी नॉर्मल अनुमान पूछ रहा ट्यूबर सुनो, चलो एक पौधा और चेक कर लो आप, इच्छा पूरी कर लो।
तू और देख के।
देखो
हाँ एक पौधा और चेक कर लो, सही सही कह रहे हो आप, एक पौधा से बिल्कुल ना देख सके, एक पौधा और चेक कर लो, आगे देख लो,
अब एक तारीख।
ये देखो, आ जाओ, ये देखो, ये देखो भैया आलू, आलू इधर देखो।
मतलब सबसे ज़्यादा तो ये देखो।
अच्छा ये देखो ट्यूबर तो बड़े बनने अभी। ये देखो किसान भाइयों, इनकी पैदावार काफ़ी ज़्यादा पिछली बार बम्पर थी और बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल की थी।
और ये देखो
देखो तो रहेगो महावीर अगार देखो ये जालंग अगार।
इधर इधर की बता रहे हैं। ये फिर दूसरे पौधे का है वो।
अगार अगार वो बात है ना।
वो दूसरे पौधे का नीचे नीचे होगा, ऊपर तो दूसरे पौधे के साइड वाले।
देखो अच्छा वो दूसरी
बीस से बीज सट रहा है यहाँ पे।
ऐसा थोड़े मत दो यार चलो। देखियो देखियो।
ये ये दो बीज के हैं ना?
ये चार अंगुल जगह के
हाँ चार अंगुल जगह के ये बात ये बात एक माननी पड़ेगी तुम्हारी। जगह काफ़ी कम है और कितने हैं ये ट्यूबर?
तुम्हारे तीन छः आठ चौदह।
अच्छा अच्छा। चौदह ट्यूबर हैं और एक बीज तुम्हारा नीचे गिर गया है वो। ना बीज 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 बीज। एक बीज नीचे मिट्टी में चला गया और एक बीज ये गया, दो बीज और अभी ट्यूबर बनना है। हाँ लेकिन एक बात है सुनो हालाँकि लेकिन कम जगह जगह में चौदह ट्यूबर।
खैर जे इतनी बात बता रहा हूँ मुझे।
बीस से बीस सट रहा है। जगह ना मिल पा रही।
सुनी साहब
हाँ जी।
ये फुल भर जब जाल के पीछे से टोटल आलू आलू दिखा
जे
हाँ हाँ ये तो है, बात सही है तुम्हारी।
जे जो है वो आप दिख रहा हो जे जे जो है अस्सी कट्टा थी तो कोई जे ऐसा ना है कि कम निकले आवे।
है? हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
कितनी पैदावार?
कितनी पैदावार कम हो जब वो अस्सी को जे निकलेगो।
निकल निकल आता है कि निकलेगो?
निकलेगो?
जा साल।
जी हाँ।
एक काम करना, खुदाई पे ज़रूर बुलाना मुझे।
हाँ बिल्कुल पक्का।
अच्छा बिल्कुल मैं देखूँगा बिल्कुल ही।
हाँ और तुम्हें सुनो कम से कम कम से कम जो है तीन सौ बीघा पे खदाई पे बुलाएँगे तुम्हें हर नंबर पे दिखाएँगे।
हाँ। हाँ एक बार मुझे खुदाई पे मैं नंबर वंबर सब है ये मैंने ले लिया, तभी तो मैं आया हूँ।
चलो एक तारीख वाले और देखो।
चलो अब एक तारीख बारे में।
अब एक तारीख वाला और दिखा दो। तो भैया एक में निकले कितने? सात अक्टूबर, दूसरे में निकले चौदह चौदह पंद्रह और बनने वो दो बीच में निकले लेकिन। तो अब चलते हैं एक तारीख वाले में, जो इससे एक हफ्ता अगेती लगा हुआ है।
करंट तो ना जावे।
और करंट वरंट देख लीजिए भैया, आजकल करंट की कोई पता ना रहा है क्षेत्र के आसपास।
हाथ लगाए देख लो।
भैया आ चुके हैं हम उस खेत पे और अब देखेंगे ये दोनों एक ही दिन गए का?
हाँ।
ये दोनों एक ही दिन गए तो यही है जो आप देख रहे हो,
हाँ ये एक तारीख को
एक नवंबर को, वो दो नवंबर को है।
हाँ दो तीन
अच्छा अच्छा, दिखाओ इसमें, दिखाओ एक पौधा। ये देखो भैया, इसमें तो गुल्ला सा साइज बन गो, नीचे तक होंगे।
देखो सुंदरता देखो तुम वो आलू की।
मिट्टी इधर हटाओ साइड में, वो देखिए जड़गलन जामे तो ना पौधा दिखाओ दोनों।
देखो है हल्की हल्की।
भैया ट्यूबर ही ट्यूबर दिख रहे हैं यहाँ में तो अभी। यार आलू बड़ा मस्त है, गोल गोल।
नीचे बड़ा वाले महावीर का बात है।
निकालो नीचे से माल।
वाह अब देखिए कितने
ये देखो भैया,
ये आठ दिन आ गया उससे।
केवल देखो किसान भाइयों, केवल सात आठ दिन का कितना बड़ा फर्क है आलू में,
वो लेट गए नहीं बीस अक्टूबर के तो बहुत आलू।
केवल सात आठ दिन का फर्क साइज में। और देख लो, और आप देख पा रहे हो ट्यूबर भी कम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। एक दो ट्यूबर अगर दूसरे पौधे का आ रहा है कोई दिक्कत नहीं है उसे,
तो साइज़ साइज़ देखो।
और आ ही रहा है दूसरे का भैया बीस से बीस सट यहाँ पे सटा हुआ है तो क्या किया जाए।
CPRI क्या बात है।
ये दो सीड हैं भाई साहब ये।
हाँ ये
दो ना है एक है।
ना ना एक ये सीड दो सीड है भैया एक वो नीचे करेगा उसमें।
हाँ सही कह रहे हो।
दो सीड है ये।
हाँ ये ना सर ये वाला।
हाँ तो दो सीड में अभी तो टूबर बनना है इसे छोड़ो ये तो टूबर छोड़ो। भैया एक चीज़ देखो मेन बात देखो पकड़ियो पकड़ियो ना। देखो मेन बात दिखाऊँ मेन बात दिखाऊँ। मेन बात ये है कि अभी साइज़ फूलना ना फूला बात छोड़ो। पौधा पे कोई सद्दी गर्मी ना है।
ना कोई सर्दी नहीं है।
पौधा की ये देखो आल देखो कितनी मज़बूत है और कोई सद्दी गर्मी ना है। और ये बताओ ये तुम्हारी जो फ़सल है ये असाड़ा खेत है ये भी?
हाँ ये साढ़ा पेठे का है।
अच्छा सभी पेटे के खेत हैं ये?
पेठे खेत है।
अच्छा अच्छा। तो ये देखो साइज़ केवल एक हफ़्ता में ये देखो ये तो फुल मोटो बन गो ये तो ये दोनों तो फुल मोटे बन गए ये तीसरा भी बन गो और ये अभी गुल्ला ये सब मोटे में बन जाएँगे बनते जाएँगे ये।
बिल्कुल बिल्कुल।
और ये फिर कहाँ में जाएँगे तो बम्पर हो जाएँगे तुम्हारे।
हाँ बम्पर हो जाएँगे लेकिन अब जगह नहीं मिलेगी ना इनको ज़्यादा।
हाँ जगह ना मिल रही।
हाँ जगह ना मिलेगी बाकी रही है।
सुनो एक बात है तुम्हारी बिल्कुल बीस से बीस सट रहा है।
बीस ते बीस सटे हुआ
ये बताओ कितने अक्टूबर हैं ये? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह और ये सोलह और एक वहाँ गिरा था। सत्रह अक्टूबर है तुम्हारे दो सीट में और वो भी ए, कितनी जगह होगी मतलब
चार इंची।
चार इंच।
चार इंची पे बीज है लगभग आठ इंची जगह में आठ नौ इंची जगह में सत्रह अक्टूबर।
हाँ। हाँ ज़ीरो पे पकड़े रहो।
तो इस हिसाब से ज़ीरो पकड़ रहा तो पैदावार कहाँ मानने फिर आप जाकी?
हम्म। पैदावार पिछले साल की टक्कर में ही आवेगी।
ये पचास की तो पैदावार हो गई अभी।
हम्म।
हाँ, अरे ऊपर गई पचास पे।
पचास के।
ना पचास की तो अभी हो गई है।
हाँ ऊपर गई पचास पे।
अब कितने दिन को है ये?
पचास नहीं
अब ये एक तारीख का एक तारीख का एक नवंबर।
ऊपर आ जाओ, थोड़ा ऊपर आ जाओ। एक नवंबर का और वो तुम्हारा था सात आठ नवंबर का।
हम्म। आठ नवंबर का।
केवल सात दिन में इतना फ़र्क है?
हम्म।
बहुत फ़र्क है सात दिन में।
तो और इसमें स्प्रे कितने हो गई?
इसमें स्प्रे हो गई दो सभी में।
अच्छा दो स्प्रे। और पानी?
पानी दो पानी लग गए दो पानी लग गए।
दो पानी लग गए। अच्छा अब तीसरा पानी लगेगा।
दो पानी दो स्प्रे।
कितने पानी देते हो इसमें?
तीसरा लगे। चार पानी देंगे।
चार पानी दोगे। लास्ट पानी कब कर दोगे?
लास्ट पानी कर देंगे अस्सी दिन में।
अस्सी दिन पे।
हम्म।
तो लगभग अस्सी दिन पे लास्ट।
पैंसठ दिन को होएगा अब तो ये एक पानी तो आज लग जाएगा।
हम्म।
अच्छा आजकल में एक पानी दोगे और एक फिर लास्ट कर दोगे अस्सी दिन पे ही।
आजकल में हाँ। हम्म। लास्ट कर देंगे।
अच्छा अच्छा फिर खुदाई कितने दिन पे करते हो जाके?
खुदाई या कि सौ दिन पे हाल काटेंगे।
सौ दिन पे आल काटोगे और कितने दिन फिर रखते हो ज़मीन पे?
ज़मीन पे दस पंद्रह दिन और रखेंगे।
सोए खुद दोगे।
तो खोद देंगे। बीस तारीख बीस फरवरी की ते खुदाई स्टार्ट होगी हमारी।
अच्छा ये बताओ आपने आपने ये कितने मशीन की गहराई में कितना गाड़ा ये बीज?
जो पहले अगर ये छः इंची गहरा है।
छः इंची।
छः इंच
और बीस से बीस की दूरी?
बीस ते पूरी चार इंची।
अगर काफ़ी लोग जैसे छः इंची या सात इंची पे गाड़ दें तो फिर तो मोटे मोटे मिलेगा उन्हें।
फिर जब
जाने बम्पर हो जाएगा तो।
<laughs> बम्पर है
बम्पर रह जाओ
बम्पर
जावा फिर तो ये।
बम्पर हो जाएगा टोटल।
है सही कह रहे हो।
ना सुनो आपकी ये जानकारी मुझे बहुत अच्छी लगी।
टोटल बम्पर है ज़्यादा।
CPRI जो आपने दिखाया इसने तो बैंड बजा दी।
हम्म।
और देखो चाल देखो भैया इसकी। आलू पड़ा है तुम्हारे सामने पकड़िए ना। देखो गोल चाल है एकदम बढ़िया।
इससे दो दिन पहला वो वो खेत इससे दो दिन पहला है।
कौन सा?
इकतीस अक्टूबर का है।
वो आगे वाला।
आगे वाला।
अरे अब तुम्हारे यही खेत हमने देख ले बहुत कछु हमें दिख गो। और ये देखो गोल चाल।
और एक आध एक एक आध जगह जैसे।
ये देखो आलू अभी से इनका साइज़ देख लो आप। और इनकी पैदावार पहले भी सही है और अब भी सही आई है।
तो पूरा रकबा ये सब हमारा टोटल आलू है।
अच्छा तो 2023 से 2024 में क्या अंतर देख रहे हो इस पूरे क्षेत्र में?
दो चार पैकेट की शॉर्ट आवेगी जो जो
एक तो
मतलब शॉर्ट ही आएगी, ऊपर नहीं जाएगा, है?
सै हाँ जो सैंतीस सतानवे है उनमें जो पुराने बीज हैं उनमें शॉर्ट आएगी।
हाँ।
शॉर्ट आएगी ज़्यादातर।
और हो सकता है इसमें भी हमारे में भी शॉर्ट आए।
हो सकता है।
शॉर्ट आए पिछली बार से। हाँ हो सकता है, सही बात है, ये तो अभी कोई पता नहीं भविष्य की क्या हो जाए, क्योंकि लेट ब्लाइट का प्रकोप भी बढ़ता जा रहा है।
होने को तो कुछ भी हो सकता है ना। बिल्कुल।
और ठीक है तो आपने हमें बहुत अच्छी जानकारी दी और आपका बहुत बहुत इस बात के लिए धन्यवाद।
देखो महसूस तो है इसमें भी है महसूस।
और ये जो आप देख पा रहे हो यहाँ पे देखिए गाय भी आलू में लगी पड़ी है वहाँ पे, तो यहाँ हमने देखा है, तो यहाँ पे आपको मैंने दिखाया है और एक सीड ये भी मैंने आपको दिखाया है। तो किसान भाइयों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मैं विकास गौड़, नमस्कार।